अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, AQ Meal के किचन में आपको खुशामदीद करते हैं एक दफ़ा फिर एक नई होम रेमेडी के साथ। आजकल सर्दियाँ बहुत अच्छी खासी हो गई हैं और खुश्की बहुत बढ़ चुकी है, हाथ पाँव फटने का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और मौसम में बहुत ड्राइनेस है। तो हमने सोचा क्यों ना आपको एक रेमेडी शेयर कर दें आपके साथ जो आपके हाथ पाँव को नरम, मुलायम और अच्छा रखेगी और सर्दी की जो प्रॉब्लम इशूज़ आते हैं skin के उनसे आपको बचाएगी। इसमें हमारे पास जो चीज़ें शामिल हैं वो मैं आपको बताऊं कि आपको सिंपल सा लेना है। लेमन जूस ये वन टेबल स्पून है और ये हमारे पास है अर्के गुलाब रोज़ वाटर, ये वन टेबल स्पून है और ये ग्लिसरीन है, ये वन टेबल स्पून है। अच्छा, ये जो आप देख रहे हैं एक टी बैग है हमारे पास, ये ग्रीन टी का टी बैग है। ग्रीन टी जो होती है उसका ये एक टी बैग है। अब इसको किस तरह से प्रिपेयर करना है ये मैं आपको बताती हूँ। आप ये बस एक देखिएगा, सिर्फ इसके साथ एक ग्रीन टी का टी बैग जाएगा जिसको हम हाफ़ कप जो है वो हाफ़ कप से भी कम हम लेंगे गर्म पानी, उसमें इसको डिप करते हैं और इसका अर्क निकाल के जो इसका कलर जब आ जाता है तो फिर आपको बताते हैं कि किस तरह से प्रिपेयर करना है। चलो अच्छा, देखिए अब हमने सिंपल करना कुछ नहीं है, ये हमने ग्रीन टी बैग का जो अर्क था वो निकाल लिया टी बैग से और थोड़ा सा पानी उसमें डाल के, पूरा आपने टी बैग कप में नहीं डालना, थोड़ा डालना है। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, इसमें हमने लेमन जूस डाला, एक किसी बड़ी चीज़ में आपने लेना है और सबको हमें मिक्स करना है। ये डाल दिया आपने इसके अंदर। ये हमारे पास ग्लिसरीन है, ये डाल दी। इसको बना के आप स्प्रे बॉटल में रख लीजिए, फ्रिज में या किसी ऐसी बॉटल में रख लीजिए। इससे आप जो है वो मेकअप रिमूवर के तौर पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं और नाइट क्रीम के तौर पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपकी skin खुद आपको आइडिया होगा जब आप यूज़ करेंगे कि इससे कितनी फ्रेश लुक आएगा आपका। बस ये सिंपल सा हमने आपको कुछ भी नहीं करना, बस आपने इसको मिक्स करा और इसको स्प्रे बॉटल में डाल के फ्रिज में रख दीजिए या किसी भी बॉटल में डाल के, और कॉटन से आप इसको मेकअप रिमूवर के तौर पे और skin की सॉफ्टनेस के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत बेहतरीन है। ये हमारे पास प्रिपेयर हो गया, तैयार हो गया। आप बनाइए इसको और देखिए कि इसके क्या बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी नई रेमेडी के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। AQ Meal की किचन से हमें इजाज़त दीजिए। बहुत छोटी रेमेडी थी लेकिन बहुत फ़ायदेमंद रेमेडी है, इसको यूज़ कीजिएगा। पूरी सर्दी आप इसको इस्तेमाल कीजिए, skin का कलर फेयर होगा, इससे skin में सॉफ्टनेस आएगी। जो पोरें वगैरह फट जाती हैं उंगलियों की, इस तरह से ये देखें, इस तरह से ये सब शाइन आपके साथ इसमें इसको लगाने से रहेगी। और फिर हमेशा की तरह हम यही कहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छी चीज़ें हैं जहाँ तक पहुँचे वो लोगों को फ़ायदा पहुँचे तो हमें बड़ी खुशी होगी कि हमारे हमें लगेगा कि हमारा चैनल जो खुला उससे लोगों को कुछ बेनिफिट्स मिल रहे हैं। मिलते हैं मिल इंशाअल्लाह मिलते हैं आपसे फिर किसी नई रेमेडी, नई टिप के साथ, नई रेसिपी के साथ। Eat healthy, feel healthy.